प्रावलम तो होती है तो कौन सा बेटर है क्या नहीं यह पूरा इसके अंतर रिव्यू देने वाला हूं और याँ चैनल को सब्सक्राइब कर लो याँ क्या कर रहे हो और वीडियो को लाइक तो एर बनता यह बहुत मेनद लगा इस वीडियो को बना ले में ठीक है तो यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले अपना जो है आलोक तो आलो हील मतलब वो जो एक और रहता एक रिंग बनती है उससे आप पांच-पांच पर सगेंड के लिए आपको जो हील मिलते रहती है यहीं आपको क्रोनो केरेक्टर में आपको एक शील्ड मिलता है जो कि सामने से डैमेज जो भी पड़ता है उसको यहां पर रोग देता है 600 करने के बाद अपर उसको रिकावर कर सकते हो पांस-पांस हील तो यहां पर जो है आपको एस मेडिकिट या फिर जो भी अपना हमें इनहीलर होता है उन से आपको भरना पड़ेगा ठीक है तो इस तरह कासे आपको आपना क्रोनो केरेक्टर और एक तरफ आपको देखने लुक्त यहां पे सीम टाइम दोनों को तो दोड़ा यहां पे बिफेस्ट तो काफी अच्छा यहां पे निकल के आइख क्योंकि यार क्रोनों करेक्टर्र काफी यार CHARACY से बहुत जादा तेज है तो यार आपको लास्ट में समझ में आ जाएगा कितना डिफरेंस है कि पहले देख लो यहां पर जो दूरी इसमें थोड़ा सा समझ में नहीं आएगा बट यहां पर जब आप क्रोनो करेक्टर यूज करोगे ना तो मतलब आपको अंदर से मतलब एक्चुल स्पीड है तो आलोग यहां पर नौ सेकंड खतब हो निकवाद यह पीलर के पास में देख लो कौन कितना पास में है ठीक है तो यहां पर आपना क्रोनो करेक्टर काफी आगे यहां पर निकल जाता है और बात करें तो यार स्पीड के मामलों में मतलब यार क्रोन करेक्टर तो काफी तूफ़ान जीसा निकल गया एकदम क्योंकि 15 110 गाफी तेज भता है क्यों 15 पॉसँन से जैदा है करौन हर में और करेक्टर जैधर ठोहं तो यहां पर फैसरे आनलों औरा पर के एकनल जाए प्रहत सकता विव्थ का रहा फैर और यहां पर भी कि यार क्रोणोग केरेक्टर काफी सही है जान ऩयार आलोक बी कोई कम ऐसा है नहीं से इसके अंदर कुछ कमी है तो हें अंदर सारे करेक्टर कुछ ना कुछ कमीओं से भघर कुछ ना कुछ अच्छे चीज़े भचते अबर कारेक्टर पाज são सो कहां फूर। झाल झाल